Hello students, good morning. आज हम पढ़ रहे हैं फोर्थ क्लास के मैथ्स का 11th chapter tables and share. तो इसका कुछ पोर्शन हमने पढ़ लिया है और कुछ अब करेंगे अपनी अगली वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर भी कर लेना अपने दोस्तों के साथ। तो शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। तो यहाँ पे है जंपिंग एनिमल्स। इसमें क्या है, do you remember the jumping animals of the class third. तो कह रहा है कि थर्ड में आपने पढ़ा था कि किस तरह से एनिमल्स जंप कर रहे थे, तो उसी से आगे पढ़ेंगे। A frog jumps 3 steps at a time starting from the 0। तो देखो ये पिक्चर बना रखी है ना, और इसमें ये फ्रॉग बैठा है जो ये स्नेक बना रखा है। इसमें देखो स्नेक में ना ये नंबरिंग कर रखी है 1 2 3 इस तरह से। तो यहाँ पे ये फ्रॉग कह रहा है कि एक बार में 3 स्टेप्स जंप करता है। तो यहाँ पे देखो पहले स्टेप पे 0 से ये थर्ड पे आ जाएगा ना पहले स्टेप पे। तो क्या कह रहा है, count the jumps he take to reach 27। अब 27 तक पहुंचने में वो कितने जंप लेगा। देखो एक में 3, दूसरे में फिर कहाँ पे आएगा ये, फिर 6 पे आएगा, 6 से 9 पे, इस तरह से ये 27 तक कहाँ पे आएगा। हमें या तो हम यहाँ से कर लेंगे बेटा 3, 3 के बाद 6, 6 के बाद 9 पे, 9 के बाद 4, 12 पे, 12 के बाद 15 पे, इस तरह से काउंट करेंगे 27 तक। या फिर हम सीधे ही यहाँ पे डिवाइड कर देते हैं 27 डिवाइड बाई 3। इसका मतलब 3 की टेबल हम वहाँ तक पढ़ेंगे जहाँ तक कि 27 आ ना जाए। तो यहाँ पढ़ते हैं अपनी टेबल, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, 3 5 जा 15, 3 6 जा 18, 3 7 जा 21, 3 8 जा 24, 3 9 जा 27। तो कितने स्टेप हो गए उसके, 3 9 जा बोला है हमने, इसलिए 9 स्टेप्स हो गए। ठीक है, अब आगे है यहाँ पे he has taken dash jump if he is at 36। कह रहा है कि यदि वो 36 पे पहुंच गया है फ्रॉग, तो कितने जंप लिए होंगे। तो इसका मतलब क्या है, हमें 36 डिवाइडेड बाई 3, 3 से हम डिवाइड करेंगे और ये आ जाएगा 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 12, 12 टाइम्स वो यहाँ पे जंप लगा लेगा तब 36 पे पहुँचेगा। If he is at 42, अगर वो 42 पे है तो कितने जंप लेगा। तो देखो इसमें फिर से देख लेते हैं हम, 42 डिवाइडेड बाई 3 और इसका आंसर आता है 14। या हम इस बॉक्स में भी देख लेंगे, काउंट कर लेंगे और फिर देखेंगे 42 तक पहुंचने में उसको कितना समय लगा है। जैसे 9 30 तक तो हो गए इसके 10, 30 के बाद 33 पे 11, 33 पे 36 पे कितने हो जाएंगे? 12 हो जाएंगे। इस तरह से इसके स्टेप हम काउंट करते हैं। 42 तक पहुंचते पहुंचते इसको यहाँ पे हो गए 14। ठीक है,
अब देखो यहाँ पे रैबिट है, तो कह रहा है started from 0 a rabbit jumps 5 step at a time. Rabbit एक बार में 5 स्टेप कूदता है, 0 से वो स्टार्ट कर रहा है। How many jumps does he reach 25, तो कितने जंप लगाकर वो 25 पे पहुंचेगा। तो फिर से टेबल पढ़ते हैं 5 की। 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 5 3 जा 15, 5 4 जा 20, 5 5 जा 25। तो 25 तक पहुंचने के लिए कहाँ तक टेबल पढ़ी हमने? 5 की, 5 तक, 5 5 जा पढ़ी है ना, तो 5 तक पढ़ी है, इसलिए वो 5 जंप लगाएगा। He reaches dash after taking 8 jumps, और 8 जंप के बाद कहाँ पर पहुँचेगा? तो 5 की टेबल हम 8 तक पढ़ लेते हैं। 5 8 जा 40 होता है ना, तो यहाँ पे वो 40 तक पहुँचेगा, यानी कि 5 को और 8 की हमने मल्टीप्लिकेशन कर दी यहाँ पे, तो ये 40 तक वहाँ पे नंबरिंग तक आ जाएगा। He needs jump to reach 55, 55 पर पहुँचने के लिए कितने उसको जंप लगाने होंगे? तो बेटा यहाँ पे फिर करके देखते हैं।
55 को हमने 5 से डिवाइड किया तो 5 1 जा 5 और 5 में से 5 गए 0, नेक्स्ट 5 उतार लिया हमने, फिर 5 1 जा 5, यानी कि 11 जंप वो वहाँ पर लगाएगा। ठीक है, तो इसी तरह के बेटा नीचे भी प्रैक्टिस टाइम के सम दे रखे हैं, वो आपको नोटबुक में करने हैं।
आगे है sea shells. Dhruv lives near the sea. Dhruv कह रहा है कि समुद्र के किनारे रहता है। He thought of making necklace for his 3 friends, और उसने सोचा है कि अपने 3 मित्रों के लिए वो नेकलेस बनाएगा। He looked for sea shells the whole day. पूरा दिन उसने समुद्र में जो सेल्स होती हैं, जो रंग बिरंगे पत्थर से नहीं होते चमकीले चमकीले से, तो उनको देखने में उसने पूरा दिन लगा दिया। He collect 112 sea shells by evening, और शाम तक उसने 112 सी सेल्स ढूंढ लिए हैं। Now he had many different colourful and shiny shells, और अब उसके पास बहुत सारी, यानी कि 112 घनी होती है ना, तो 112 सेल्स हैं, बहुत ज़्यादा सेल उसके पास रंग बिरंगी और चमकीली सेल्स हैं। अब ये क्या सोच रहा है, देखो यहाँ पे, I will make a necklace of 28 shells, यानी कि एक नेकलेस में 28 सेल्स वो लगाएगा। Will these shells be enough to make a necklace for all my friends. अब ये सोच रहा है कि ये जितने मेरे पास सेल्स हैं उनसे मेरे सभी मित्रों, कितने मित्र हैं, 3 हैं, तो उनके लिए नेकलेस बन जाएगा, कि उसके लिए पर्याप्त है या नहीं है। He took 28 shells for one necklace. एक नेकलेस के लिए उसने 28 28 सेल्स ली हैं, तो एक नेकलेस बनाने के बाद कितनी बचेंगी, 112 माइनस 28, 84 बच गई हैं। अब फिर 84 में से अगले दोस्त के लिए निकालेगा ना वो, तो उसमें से फिर इसने 28 सेल्स निकाल ली हैं, तो अब कितना बचेगा, तो देखो 84 माइनस 28, तो 4 में से 8 तो सब्ट्रैक्ट नहीं होगा ना, यहाँ से हम टेंस लेंगे 14, 14 में से 8 गया, कितना बचा 6। और यहाँ पे कितना बच गया था, यहाँ से एक टेंस ले ली थी ना 8 में से, तो अब यहाँ पे क्या बच गया 7, 7 में से 2 गए, कितने बचेंगे 5। ठीक है, तो अब आगे अपने पास है then he took shells for the third necklace, फिर उसने थर्ड नेकलेस के लिए लिया। अब जो अपने पास बची हैं उनमें से कितनी लगेंगी इस नेकलेस में, जितनी पहले लगी थी 28 सेल्स।
तो बची हुई सेल्स निकालने के लिए क्या करेंगे, 56 माइनस 28 और इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो अपने पास आंसर आएगा 28 सेल्स। आगे है how many necklace can Dhruv make from 112 shells, कितने बना सकता है वो नेकलेस, तो 112 को हम 28 से डिवाइड करेंगे और इनका जब डिवीजन करेंगे तो आंसर अपना आएगा 4। Are the shells enough for making necklace for all the friends, तो क्या वो सारी सेल्स उसके लिए जितने उसके फ्रेंड्स हैं उसके लिए पर्याप्त है? यस, पर्याप्त है, क्योंकि उसके तो 3 ही फ्रेंड है और सेल्स अपने पास थी 112, यानी कि ज़्यादा ही है। ठीक है, आगे है ट्राई this और एक सम करना है। The Kanu made a necklace of 17 sea shells, how many such necklace can be made by using 100 sea shells. 100 से कितना नेकलेस बना सकता है, जबकि एक नेकलेस के लिए चाहिए 17। तो देखो हमने यहाँ पे लिख रखा है टोटल सी सेल्स कितनी है 100 और number of sea shells in one necklace कितने 17। तो नंबर ऑफ नेकलेस निकालने के लिए हम 100 से को 17 से डिवीजन करेंगे तो अपना आंसर आ जाएगा। इसी तरह के ये आगे हैं, जैसे बी अपना ये सम है, one carton can hold 85 soap bars, Sally wants to pack 338 soap bars, how many cartons does she need for packing all them. उसके पास सोप है 338 और 85, एक कार्टून में 85 सोप्स आती हैं, तो कहते हैं कितने कार्टून चाहिए। इसके लिए हम करेंगे 338 को 85 से डिवाइड करेंगे इसको, तो अपना आंसर आ जाएगा। आप करके देखना बेटा इसको। अगला है Manpreet wants 1500 sacks of cement for making a house. घर बनाने के लिए उसको 1500 बोरियां यानी कि कट्टे सीमेंट के चाहिए। A truck carrier carries 250 sacks at a time, और ट्रक में एक बार में 250 बोरियां आती है, 250 कट्टे आ जाएंगे, तो कितने चक्कर लगाएगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, 1500 जो है 1500 को हम 250 से डिवाइड कर देंगे, अपना आंसर आ जाएगा। ये आंसर आएगा 6। अब आगे इसमें पूछ रहा है a driver charge ₹500 for a trip, एक राउंड के लिए वो 500 रुपये चार्ज करता है, तो टोटल कितने रुपए लेगा? 6 राउंड उसने लगाए हैं तो 5500 मल्टीप्लाइड बाई 6, ये अपना आंसर आ जाएगा, इतने रुपए वो किराया का ले लेगा। अब आगे यहाँ पे देखो ये लड्डू बना रहा है तो इसको लड्डू चाहिए। Please pack 4 laddoos in a box, I need 23 small boxes. मुझे 23 चाहिए बॉक्स और एक बॉक्स में 4 लड्डू चाहिए। और यहाँ पे ये लड्डू बनाए हैं कितने इसने, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है वो बना रहा है 80 लड्डू है इस ट्रे में, ये जो ट्रे रखी है ईद के लिए बनाए जा रहे हैं, इसको 23 बॉक्स चाहिए, एक बॉक्स में कितने आते हैं 4। तो यहाँ पे ये कह रहा है are the sweets in the tray enough to pack 23 small boxes, कि ट्रे में जितने लड्डू हैं कितने हैं 80, ये 23 बॉक्सेस बनाने के लिए पर्याप्त हैं। तो इसके लिए पहले क्या करेंगे, हम देखेंगे कि 23 स्मॉल बॉक्सेस में कितने लड्डू चाहिए, 23 मल्टीप्लाइड बाई 4, क्योंकि एक बॉक्स में 4 लड्डू आते हैं, तो इनकी मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो अपना आंसर आएगा 92। तो इनफ नहीं है ना, तो यहाँ लिखेंगे no. How many more sweets are needed, total हमें कितनी चाहिए 92 हैं, कितने 80, तो हम क्या करेंगे 90 माइनस 80, 92 में से हम 80 जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो अपने पास क्या बचेगा 12। तो 12 लड्डू और बनाने होंगे तब इसके 23 बॉक्स पूरे होंगे। ठीक है, आगे ना समझ में। अब आगे है Gangu also has a bigger box in which he packs 12 laddu. अब गंगू के पास एक और बॉक्स है जो बड़ा है, उसमें 12 लड्डू आते हैं। तो कह रहा है कि how many boxes does he need for packing 60 laddu. 60 laddu pack करने के लिए कितने बॉक्स चाहिए, तो इसके लिए क्या करेंगे बताओ, हम 60 को 12 से डिवाइड करेंगे और आंसर अपना आ जाएगा 5, यानी कि 5 बॉक्सेस उसको और चाहिए। प्रैक्टिस टाइम, तो यहाँ पे है Neelu brought 15 story book to her class, 15 story books लाई है वो। Today 45 students are present, और आज 45 स्टूडेंट स्कूल कक्षा में आए हैं। How many children will need to share one book, कि कितने बच्चे एक किताब को शेयर करेंगे तब सभी उसको पढ़ पाएंगे। तो क्या करेंगे बेटा, 45 डिवाइडेड बाई 15, तो कितना आंसर आएगा अपना, 3 आंसर आएगा कि एक बुक में 3 बच्चे देखेंगे तब उसको पढ़ पाएंगे। अगला अपना है a family of 8 people need 60 kg wheat for a month, कि एक महीने के लिए 8 लोगों का जो परिवार है उसके लिए 60 किलो अनाज चाहिए। How much wheat does his family need for a week, एक
वीक में कितने चाहिए, तो एक वीक में कितने दिन होते हैं, 7 डेज होते हैं। और एक दिन के लिए उनका कितना राशन एक मंथ के लिए है 60, तो एक दिन का यानी कि 2 किलो, क्योंकि महीने में 30 दिन होते हैं, तो 7 दिन का 2 गुणा 7 यानी कि 2 multiplied by 7 is equal to 14 kg। 14 kg उसको वीट चाहिए होगा एक सप्ताह के लिए, ठीक है। अब आगे है Razia wants change for rupees 500। 500 का नोट है, उसके खुले उसको करवाने हैं। तो कह रहा है कि ये नीचे जो कुछ नोट दे रखे हैं कितने कितने चाहिए। यदि वो ऑल 100 रुपीज़ नोट, सभी 100-100 के नोट अगर चेंज करवाती है तो कितने चाहिएंगे, 100 100 100 5 बार करेंगे यानी कि 5 नोट्स चाहिएंगे, तब 500 हो जाएंगे। और यदि 50 50 के सभी नोट होंगे तो 50 50 100 हो जाता है ना, और 5 नोट्स 100 के चाहिए तो यानी कि 50 50 50 10 टाइम्स होगा। तो हम क्या करेंगे, 500 डिवाइडेड बाई 50 लिख देंगे तो अपने पास आ जाएगा 10। और यदि 20 20 के चाहिएंगे तो यहाँ पे भी हम 500 को 20 से डिवाइड कर देंगे, अपना आंसर आ जाएगा। या फिर हम करेंगे कि भाई एक 100 में 20 के कितने नोट होते हैं, 5 होंगे, 25 जा 100, और 5 को हम 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि 100 के 5 नोट होते हैं तो 500 हो जाता है। तो यहाँ पे 5 इंटू 5 25, या फिर 500 तो को डिवाइड करेंगे हम 20 से तो भी अपना आंसर आ जाएगा 25, ठीक है। अब आगे है you have distribute 72 tomatoes equally in 3 basket. 3 टोकरियों में 72 टोमेटोज रखने हैं बराबर बराबर, तो कितने टोमेटोज आएंगे एक टोकरी में, ये तुम्हें देखना है। तो इसके लिए क्या करेंगे बेटा, हम 72 को 3 से डिवाइड कर देंगे और जो भी अपना आंसर आएगा वो उतने ही टोमेटोज एक टोकरी में आएंगे। ये खुद करना है आपको। There are 35 bricks in hand cart. हाथ से जो चलाने वाली गाड़ी है उसमें 350 ईंटें रखी हैं। Vinod found the weight of the bricks to be 2 kg। एक जो अपनी ईंट है, ब्रिक है, उसका वेट है 2 kg। तो what will be the weight of the all bricks, तो सभी ब्रिक्स का वजन कितना होगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, 350 और मल्टीप्लाइड बाई 2, तो ये अपने पास आ जाएगा 700 kg। बेटा अगर हमें कोई चीज़ ज़्यादा निकालनी है तो हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे और कम के लिए हम करेंगे डिवीजन, ठीक है।
इसी के साथ अपनी इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और आगे का पोर्शन हम करेंगे अपनी अगली वीडियो में। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.